ममता त्यागी जी यूपी से स्वागत है आपका हाजी नमस्ते मैंडम हालो हाजी नमस्ते मैंडम हालो हेलो नमस्ते मैंडम जी नमस्कार मैंडम हकीम जी से बात परवा दो जी त्यागी साब बताएं क्या सवाल है हाजी नमस्ते हकीम जी जाहीं हैं वो शिया गौन से मतलब 80% तो अराम है उन्हें अफ़ी कड्मी है जी बहुत बहुत मुबार्ख कहा दिया था शिया गौन अचली आपके करॉल बाग से मगाया था जी हकी वहां डोकसाद मैं कागिल खान आपके जी उनी से मगवाया था जी अच्छा जी और कोई सेवा पह बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया त्यागी जी और देखिए हमार साथ भी त्यागी जी बैठे वह यह भी खुश हो गयी और कोई सवाल बताई यहाजी हाजी दिक्कत यहाजी इसके सिद्धे हाथ की तरफ जो सिद्धे वाला जबड़ा है ना जी मुझ का उसमें डर्द है कही साल से और उसमें अराम नी हो रहा बहुत ज्यादा उसमें आगसी बलती है और वो हलका खुला हुआ की रहता है सुद्धे से हो जाती है मसुद्धे में और बहुत डोक्टरों को दिखा लिया जी और दो तिन दाड़ भी उपाड़ जी उन्होंने डेंटिस्ट में इसक की पतने की यह कोटी है यह लड़ताने साल अगिंगी ठीक है जो देखे एक तो यह के मेरा काम है आपको सच्चा मश्वरा देना भगवान ने आपको फाइदा दिया उसके नाम पर किसी गरीब की कुछ मदद जरूर करें ताकि भगवान भी खुश हो जाए नाम मेरा जरू हो रहा है लेकिन मैं ना आपको नुक्सान पहुचा सकता हूँ ना फाइदा मैं तो अपना जो अनुभव है वो शेयर करता हूँ अब आपको भगवान ने फाइदा दे दिया बहुत बहुत शुक्र करें और इसका परचार परसार करें अपने सब भाईयों में भी हो जाता तो लेकर बैट जाते आप ऐसे मत बना आप सब को बताईये कि भाईयों फाइदा हो जाता है और मैंने कहा था कि आप सबर रकें सहीं हम रकें कि ये इलाज ही सहीं हम रखने वाले का है अब मेरा काम खتم हो गया आप जितना प्रचार परसार करेंगे इसका इतना ही लोगों को फायदा होगा इतना ही भगवान खुश होगा तो मेरी तरफ से आपको ये निवेदन है कि असली चीज़ का खुब लोग नकली का करते हैं आप असली का करिए ताके मैं भी खुश हो सकूँ और आपको भी कहीं न कहीं पुन मिलेगा कि लोग को रोगमुक्त होना चाहिए जितना आपका दाइरा है जितना आपकी पहुश है जिन लोगों तक भी वो रोगमुक्त होने चाहिए नहीं तो लोग बीस बीस तीस साल से तकलीफ में हैं मैं चाहता हूं कि ऐसे लोग ठीक हो यह उसका अपने पास लिखके रखिए कैसे खाना है सब को समझाईए और मुझे बहुत ही अच्छा लग गया कि आपने मुझे खौन करके बता दिया अब देखिए यह आप जानते हैं पेट्रोल जो स्कूटर में डालते हैं पेट्रोल यह पेट्रोल वो कॉटन भीगो गए अपनी पतनी के जहां पर वो है जगा इंप्रेस वहां पर ऐसे लग का लें ऐसा करके एक दिन में एक बार करें थीन दिन लगातार करें बस और मुलट का लिया करें ऐसे भो लगा के पट्रोल यह स्प्रीट इस प्रीट जो डॉक्टर सिरींच पे ऐसे साफ करके आपके इंजेक्शन लगाता ना वो इन दोनों में से कोई भी मिल जाए तो एक नुस्खा है आप चाहें तो उसे बना लें सपिस्तान लिख लिए सपिस्तान उन्नाब अलसी सपिस्तान उन्नाब अलसी और आपके किचन के गरम मसालों पीपले होती है वो सपिस्तान उन्नाब अलसी सौसो गिराम और तीस गिराम पीपले आपके किचन के जो गरम मसालों में होती हैं आपकी पत्नी जानती होंगी पीपला मूल भी कहते हैं वह तीस गिराम बाकी चीजें सो सो गिराम पाउडर बनाएं और एक चमच सुबह खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं खिलाएं चोटा चाहे का चमच गरम गिलास पानी पिला दे और ऐसा एक दो महीने तो आपको रोगमुक्त बनाने के सासत आपके मुझ पर एक मुस्कान आ जाती है कि हां यही वो ट्रीट्मेंट था जिससे हम अभी तक चूक रहे थे तो ऐसे ही आप लोग भी दर्श को रोगमुक्त हो सकते हैं कायरकरम लाइव है लाइव आप लोग कोई भी रोग जाहिंद आदाब जाहिंद सर मेरा स्वाल है मेरे पतिगर डाकूत गिर गे थे वह आर्मी में हैं और उस दिन अमने स्वाल किया था लेकिन आपने जवाब बता था था तीवी में कुछ खराबी होगी थी इस वज़े से अंचुन नहीं पाए और उनके एक गुटने में दर शुरू हो जाति है एक साल ओगया अच्छा वह फोज में है रिटार होगया कितनी उमर है उनकी यह 47-o 47-4 साल है फोज में ही है भी इटार होने वाण जूलाई में ठीए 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 अच्छा देखिए आप लिख लें देखिए उनको आपको देना है गॉन सिया गॉन सिया हम कहते हैं अपनी भाशा में इसे आसान भाशा में काला गॉन के दो कहते हैं बढ़ हापे में तो गउन स्या यानि काला गउन असली मिलنا जरूरी है नखली बहुत मिलना है तो ये देंक पंदरा सोला रुपे रोस का के लाज है एक काला गउन जो काले रंका होता है जायके में कड़़ा होता है लेकिन इसकी जगा लोग एलवा दे देते कोई कुछ दे द एक एक ग्राम रोजाना खाना होता है, आदर ग्राम सुब़ा, आदर ग्राम शाम, और फाइदा यह पाइट साथ दिन बात करता है, लेकिन यह रोग की जड़ पर काम करता है, अभी आप टीवी देख रहे थे तो एक त्यागी जी का फोन आये था किस कदर उनकी पतनी को फायदा हो गया जिसको भी असली मिल गया उसको रोग मुक्त होना मुमकिन है असली देना आपकी जिम्मेदारी अदा anymore, दिन में दो बार खिला है तो ग्राम भी असली मिल गया तो फायदा होना मुमकिन है तो दर्श को देखिए जो भी raw material आप लोगों को हकीम साहब यहाँ पर बता रही हैं अगर आप लोग वो मंगवाना चाहते हैं तो हकीम साहब की कंपनी से मंगवा सकते हैं help line number पे call करके अगर market में आपको कहीं भी कोई भी raw material दिखता है चाहे वो गौन सिया हो गौन मौरिंगा हो जैतुन का सिरका हो अलोवेरा का सिरका हो या फिर जैतुन का नमक हो कलौन जी का नमक हो तमाम यह raw material अगर कहीं भी आपको market में मिलते हैं सबसे पहले query कर लीजे help line number पे call करके कि जो आपके पास raw material है क्या यह असली है या नकली है बिना पहचान किये आप लोग इसका सेवन बिलकुल मत कीजिगा क्योंकि अगर आप लोग इसका सेवन करेंगे तो कहीं न कहीं आपको side effect हो सकते हैं अगर वो नकली हुआ इसलिए मैं बार बार आप लोगों से दर यहां पर करते हैं जो कि हर एक ऐसे व्यक्ति को मतलब अपने पैरों पर खड़ा कर देता है जो कि ना तो चल पाता था दर्द से दिन रात वो लड़ता रहता था और किसी और का सहारा लेके उसे उठना पड़ता था गौंसिया का इस्तमाल एक quantity में करना क्यों जरूरी है क् इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए कि उसका नुकसान भी हो सकता है तो दिखिए गौंसिया तो एक ऐसा रो मैटेरियल है जो बहुत तेज है बिलकुल लेकिन कभी हम हल्दी जादा यूज कर लो यह वो भी नुकसान दे सकती है नमक भी जादा नुकसान दे सकता है तो क्योंकि यह तो दवा का मामला एक रो मैटेरियल है काश पूरे हिंदुस्तान को असली मिल जाए लोग नकली बहुत देर है अब इसकी डिमांड विदेशों से इतनी आ रही है लेकिन इसका असली होना बहुत जरूरी है और दुबई में इसकी बड़ी जरूरत है खाड के मुलकों में अमेरिका तक इसकी डिमांड है असली की पहचान जिनको है उन लोगों को फाइदा होना मुम्किन है रामनाथ जी यूपी से स्वागत है आपका आपकीम आपके बात करना में जी रामनाथ जी अदाब जैहिन बताई क्या सवाल हमारा सुगर है बिलेट बिसर है हाड है ही क्या क्या आई आउप पंजाल है अच्छा अगर मैं आपको एक ही ऐसी चीज बता दू जिससे आपकी तीनों रोग बलके और इससे भी ज्यादा कोई रोग नहों तो आप मेरे लिए दूआ जरूर करना हो दुनिया में एक सिर्का जिसे जैतून का सिर्का कहते ह हैं अगर असली ले लें आप तीन चमश सुबा दुपेर खाने के बाद पानी में मिला कर पी लिया करिए तीन चमश रात को इससे आपके ये तीनों रोग कंट्रोल होना मुम्किन है डाइबटीज ब्लड प्रेशर हाड और कॉलिस्टॉल पेट की परिशानी लीवर की परि लिए फालिज वाले लोग भी इसे इस्तमाल कर सकते हैं आप इसे असली इस्तमाल करें फाइदा उठाए मेरी दूआ है कि आपको फाइदा हो जाए पठान कोट से हैं संजीव कुमार जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार मेरू नाम संजीव वाजी ठीक है मेरे माता कर दिये पूछना जाता हूँ पूछे जी संजीव भाय मेरे माता कैना दांड के उपर थोड़ा जैसे खड़अ-खड़आ बन गया जी पोरे दांट में क्या बन गया? खड़अ जी उनर के आंके? उनके उमर कोई पचपन धाल है अच्छा दिखिए यह तो काम केल्सियम और मल्टी विटामिस का है हर तीसरे या चौते दिन एक केल्सियम मल्टी विटामिस की टेबलेट या कैपसूल उनको दिया करें और इतिजार करें अच्छा यह वो लोग भी लें जो 45-45 साल के हो चुके हैं और जिनको कोई रोग नहीं है तो उनकी हड़ियों के लिए उनकी दातों के लिए उनकी मसूलों के लिए उनकी जिसम की मजबूती के लिए हर उस शक्स को लेना चाहिए चाहे वो रोगी है चाहे नहीं है रोग 45 साल के बाद लेनी अच्छा है अग पूरी जिन्दगी गुदार सके इसके लिए केल्शियम और मुल्टी विटामिन अभी उनको हर चौथे दिन दीजिए फिर बाद में एक एक हफ्ते में एक गोली जरूरी है जब तक जीवन है यह लेना एक लाप लाप प्रे कारिये है आप उनसे ले सकते हैं मेडिकल स्टोर वालों से आपको फाइदा होना मुम्किन है संजीव जी फाइदा आपको जरूर हो जाएगा अगर आपने एक बात लिख ली है समझ ली है अगर रॉम माटीरियल आपको मंगवाना है तो आपको करना क्या है हल्पलाइन नंबर पे आप बात कर सकते हैं शुका जादा होने की वज़े से आप लोग शिकायक कर देते हैं कि अभी तक नहीं पहुंच पाया है लेकिन एक बात समझे कि मार्किट में जो आप लोग असली नकली में पहचान नहीं कर पाते हैं जल्दबाजी में कोई भी रॉम माटीरियल आप लोग ले लेते हैं तो वो आप मिनान रखिए थोड़ा सा सयम रखिए और इंतजार थोड़ा सा कर लिजे आपके घर तक असली रॉम माटीरियल पहुंचा दिया जाएगा जिसके लिए आप लोग हेल्पलाइन नमबर पे बात कर सकते हैं